नमस्कार दोस्तों Asv Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, पिछले कल भारत के पहले फ्यूचरिस्टिक स्टेल्थ फाइटर जेट यानी कि AMCA को लेकर एक नहीं बल्कि दो दो बड़ी और क्रिटिकल अपडेट्स निकलकर सामने आ रही है, जिसमें से पहली अपडेट है AMCA के निर्माण कार्य को लेकर और दूसरी अपडेट है AMCA के इंजन को लेकर। और यकीन मानिए, इस बार भारत AMCA के साथ जो करने जा रहा है, AMCA को बनाने में जिस टेक्नोलॉजी का यूज करने जा रहा है उसके बारे में आज तक किसी भी देश ने नहीं सोचा होगा और अगर सोचा तो कर नहीं पाया। इसके अलावा अब ब्रिटेन भी AMCA से जुड़ी एक काफी बड़ी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर खुद भारत के पास आया है, जो कि आने वाले कई सालों तक AMCA को मुसीबत से बचा कर रखेगा। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और इसे एंड तक देखते रहिए। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं पहली अपडेट की। तो जैसा कि हमने आपको आज से कुछ दिन पहले ये बताया था कि चाइना ने साल 2035 तक अपनी एयरफोर्स में हजार से भी ज्यादा जे ट्वेंटी फाइटर जेट को शामिल करने का टारगेट बनाया है, जिसमें से खासकर ज्यादातर फाइटर जेट्स को भारत और चाइना की सीमा पर तैनात किया जाएगा। और चाइना के ये टारगेट सिर्फ सुनने में इम्पॉसिबल है, हकीकत में नहीं, क्योंकि चाइना हर साल तकरीबन 90 से लेकर 120 जे ट्वेंटी फाइटर जेट का निर्माण कर रहा है। और इसलिए भारत के ऊपर ये सबसे बड़ा खतरा था कि भारत 2032 और 2033 तक AMCA तो बना ही लेगा, लेकिन भारत की प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा स्लो रहने वाली है कि AMCA क्वालिटी के मामले में भले ही जे ट्वेंटी से आगे निकल जाए, लेकिन क्वांटिटी में कभी भी आगे नहीं निकल पाएगा और भारत हमेशा चाइना से दब कर रहेगा। लेकिन पिछले कल AMCA का निर्माण करने वाली डीआरडीओ की जो विंग है, जिनका नाम एडीए यानी कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी और हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड है, इन दोनों ने मिलकर ये डिसाइड किया है कि हम AMCA की प्रोडक्शन को अब सुपर डुपर स्पीड से आगे बढ़ाएंगे और इसके लिए हम ट्रेडिशनल मेथड जो कि सीएनसी यानी कि कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल मेथड है उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि अब हम अपने AMCA को एक नई टेक्नोलॉजी से बनाएंगे और इसका नाम होगा 3D printing technology. जी हाँ, जिस 3D printing technology को फाइटर जेट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए आज तक अमेरिका इस्तेमाल नहीं कर पाया, चाइना ने आज तक सोचा नहीं, जापान आज तक भी डिफेंस में 3D printing technology को लेकर सिर्फ चर्चा कर रहा है, उस 3D printing technology को दुनिया में पहली बार हमारा प्यारा देश भारत AMCA के निर्माण कार्य में जल्द ही इस्तेमाल कर सकता है। बस हमारे इंजीनियर्स को 3D printer में AMCA के पार्ट्स के डिजाइन को डालना होगा और कुछ ही घंटों के समय में 3D printer AMCA के पार्ट्स को बनाकर काम खत्म कर देगा और बाद में इन पार्ट्स को असेंबल करके AMCA की प्रोडक्शन को तेजी के साथ पूरा किया जा सकेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस टेक्नोलॉजी को AMCA में इस्तेमाल करने के लिए भारत इतना ज़्यादा सीरियस है कि ऑलरेडी भारत ने कई प्राइवेट कंपनीज के साथ बातचीत भी शुरू कर दी है, ताकि ये प्राइवेट कंपनियां खुद ही एक खास तरह के 3D printer को डिजाइन करें जो कि सिर्फ और सिर्फ AMCA के लिए होगा और बाद में उन्हीं कंपनियों को भारत AMCA प्रोजेक्ट के स्टेक्स डिवाइड करके AMCA के काम को बांट देगा। अब क्योंकि प्राइवेट कंपनियां प्रॉफिट के ऊपर वर्क करती है और उन्हें प्रॉफिट तभी होगा जब वो कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा काम करेगी, इसलिए ये बात तो पक्की है कि AMCA के प्रोडक्शन को लेकर हमें आगे चलकर कम से कम बिल्कुल ना के बराबर डिले देखने को मिलेगा और सारे टारगेट्स एक टाइमलाइन में रहते हुए अचीव किए जा सकते हैं। इसके अलावा 3d printing technology को AMCA में यूज करने से हमें जो सबसे बड़ा फायदा होगा वो ये कि 3d printing technology traditional method के मुकाबले सस्ती तो होगी ही, साथ ही इसमें वेस्ट भी कम प्रोड्यूस होगा, जिससे हमारा AMCA सस्ता तो होगा ही, साथ ही पहले के मुकाबले हमें AMCA को बनाने में मटेरियल भी कम यूज करना पड़ेगा। बस हमें करना ये होगा कि हमें अपनी प्राइवेट कंपनियों को सही मटेरियल टाइम से डिलीवर करने होंगे। चलिए बात करते हैं दूसरी अपडेट की। तो ये अपडेट AMCA के इंजन को लेकर है। तो दोस्तों, भारत जो AMCA Fighter Jet बना रहा है उसमें भारत सारी टेक्नोलॉजी खुद की इस्तेमाल करेगा, लेकिन इंजन हम दूसरे देशों के साथ मिलकर बनाएंगे और सबसे ज्यादा चांस है कि भारत अमेरिका के एफ फोर एन फोर इंजन को यूज करेगा, क्योंकि दुनिया में इसके जैसा रिलायबल इंजन और दूसरा है ही नहीं। लेकिन इस इंजन के साथ भारत को एक समस्या आ रही है और वो समस्या है सुपर क्रूज। अब सुपर क्रूज क्या है, इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। दरअसल मान लीजिए हमारा AMCA एयर स्ट्राइक करने के लिए चाइना में जाता है और स्टेल्थ होने की वजह से चाइना को AMCA के आने का पता नहीं चलता, लेकिन जैसे ही AMCA बॉम्बिंग करेगा वैसे ही चाइना को पता चल जाएगा कि उनकी टेरिटरी में भारत का AMCA आ चुका है और तुरंत चाइनीज एयरफोर्स के फाइटर जेट AMCA को पकड़ने के लिए रवाना कर दिए जाएंगे। अब ऐसे में AMCA को बहुत ही तेजी के साथ वापस से भारत में आना होगा और ऐसे में AMCA को काफी ज्यादा थ्रस्ट की नीड पड़ेगी, जो कि AMCA का इंजन आफ्टर बर्नर का इस्तेमाल करके प्रोड्यूस करेगा। लेकिन आफ्टर बर्नर का इस्तेमाल करने से जो सबसे बड़ी समस्या आती है वो है फ्यूल कंजप्शन की समस्या। आफ्टर बर्नर का इस्तेमाल करने से इंजन काफी तेजी के साथ फ्यूल खाता है और अगर डिस्टेंस ज्यादा हो जाए तो ऐसे में हमारा AMCA वापस से अपने बेसिस पर आ पाए इसके काफी कम चांसेस हो जाएंगे। अब ऐसे में आफ्टर बर्नर की बजाय सुपर क्रूज टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि बिना आफ्टर बर्नर का यूज के सुटेबल अमाउंट में अच्छा खासा थ्रस्ट जनरेट कर सकता है। लेकिन अमेरिका का जो एफ फोर वन फोर इंजन है वो वैसे तो अच्छा है, लेकिन वो सिर्फ कुछ ही कंडीशंस में सुपर क्रूज टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि अमेरिका ने इस इंजन को अपने हिसाब से बनाया था, इसलिए इंजन अमेरिका के वेदर के हिसाब से काम करता है, जबकि भारत का वेदर अमेरिका से टोटली डिफरेंट है और हमारे AMCA को काफी ज्यादा हार्श कंडीशन में काम करना होगा, इसलिए एफ फोर वन फोर हर तरह के वेदर में भारत को सुपर क्रूज कैपेबिलिटी प्रोवाइड नहीं कर पाएगा। अब ऐसे में ब्रिटेन की कंपनी Rolls Royce की तरफ से भारत को एक काफी बड़ा ऑफर आया है। दरअसल ब्रिटेन अपने लिए एक 6th जनरेशन फाइटर जेट बना रहा है जिसका नाम है tempest. इस फाइटर जेट में जिस इंजन को इस्तेमाल किया जाएगा उसे ब्रिटेन की ही कंपनी Rolls Royce द्वारा बनाया जा रहा है और लगभग वो इंजन बनकर तैयार होने वाला है। और अब Rolls Royce ने ये कहा है कि अगर भारत को एक ऐसा इंजन चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो और हर तरह की सिचुएशन में सुपर क्रूज किया जा सके, तो ऐसे में Rolls Royce भारत को अपना सिक्स जनरेशन फाइटर जेट का इंजन देने को तैयार है। जी हाँ, Rolls Royce ने कहा है कि उन्हें इस बात की खुशी होगी कि अगर उनका इंजन AMCA में लगाया जा सके। और साथ ही Rolls Royce ने भारत को ये भी आश्वासन दिया है कि उनका ये इंजन भारत के AMCA मार्क वन ही नहीं, AMCA मार्क टू के साथ साथ भारत अगर AMCA का कोई और भी एडवांस वर्जन बनाता है तो भी ये इंजन उसमें इस्तेमाल किया जा सकेगा और आने वाले 20 से 30 सालों तक आउटडेटेड नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात है, ब्रिटेन का जो इंजन है वो थ्रस्ट, स्पीड और पावर तीनों मामलों में F four one four engine से कहीं ज़्यादा आगे होगा। साथ ही ये साइज के मामले में काफ़ी ज़्यादा छोटा और कॉम्पैक्ट है, जिस वजह से हमें AMCA में एक्स्ट्रा पावर और स्पेस दोनों ही मिलेंगे और हमारा AMCA और ज़्यादा वेपन्स कैरी कर पाएगा। बस इसके बदले में भारत को Rolls Royce की एक बात माननी होगी और वो ये कि भारत को tempest प्रोग्राम को ज्वाइन करना होगा और tempest fighter jet को बनाने में अपनी तरफ से फंडिंग देनी होगी। बाकी इंजन और tempest की टेक्नोलॉजी सब कुछ ब्रिटेन और Rolls Royce ही भारत को प्रोवाइड करेगी। अब ये तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या होता है, लेकिन आपको क्या लगता है, क्या भारत को AMCA के लिए अमेरिका का बना बनाया एफ फोर वन फोर इंजन लेना चाहिए या फिर ब्रिटेन का एडवांस और अंडर डेवलप इंजन लेना चाहिए? कमेंट करके ज़रूर बताना। और जाने से पहले ASV knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।